जब से ये रोक का यूनिफॉर्म आया है या फिर ये सीजनल अपडेट आया है, तब से एक और ड्रामा चालू हो गया है फोरम पे। यस, जो सो कॉल्ड वे लोग हैं वो खुशियां मना रहे हैं, फ्री टू प्ले वाले या फिर लो स्पेंडर लोग दुखी हो रहे हैं, फोरम पे जाके पोस्ट कर रहे हैं और उनके दुख दर्द पीड़ा को लोग समझ नहीं पा रहे हैं और उनको गाली दे रहे हैं। यस, कुछ लोग हैं जो फ्री टू प्ले या फिर लो स्पेंडर को गाली दे रहे हैं फोरम पे। तो आज भाई हम एक बार फिर से यहाँ पे एक ड्रामा चालू करने वाले हैं इस वीडियो के जरिए। यस गाइज, एक बार फिर से ड्रामा होने वाला है, ड्रामा इज बैक गाइज। चलो आज हम बात कर लेते हैं कि जो ये मार्बल वाले कर रहे हैं, जो ये सीजनल वाला सिस्टम लाके ये लोग पैसा कमाने की कोशिश कर रहे हैं, ये कितना अच्छा है गेम के लिए, ये कितना अच्छा है फ्री टू प्ले वालों के लिए या फिर लो स्पेंडर के लिए, और क्या ये सिस्टम इस गेम को डिस्ट्रॉय कर रहा है या फिर कर सकता है या नहीं। तो गाइज चलो फटाफट से वीडियो स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। चैनल पे नहीं हो तो फटाफट सब्सक्राइब कर लो और नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लो, और हाँ वीडियो को भी लाइक कर देना अगर पसंद आए तब। पहले वीडियो देख लो, अगर पसंद आएगा तब लाइक करना, ठीक है। तो चलो गाइस सबसे पहले हम बात कर लेते हैं सीजनल यूनिफॉर्म का जो सिस्टम है ये कितना अच्छा है इस गेम के लिए, फ्री टू प्ले वालों के लिए, लो स्पेंडर लोगों के लिए। यहाँ पे मैं सबसे पहले आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा कि मैं यहाँ पे सीजनल यूनिफॉर्म की बात कर रहा हूँ, प्रीमियम यूनिफॉर्म या फिर क्रिस्टल यूनिफॉर्म की बात नहीं कर रहा हूँ। मैं सारे सीजनल यूनिफॉर्म की बात कर रहा हूँ, चाहे वो पैसे से मिल रहा हो लाइक लूना स्नो का यूनिफॉर्म या फिर रोक का यूनिफॉर्म, चाहे वो क्रिस्टल से मिल रहा हो जैसे कि थेनोस का यूनिफॉर्म या फिर घोस्ट राइडर का यूनिफॉर्म या फिर अभी रिसेंटली मैग्नेटो का यूनिफॉर्म, सारे के सारे सीजनल यूनिफॉर्म के बारे में बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं क्रिस्टल वाले यूनिफॉर्म के बारे में। तो गाइज ये जो क्रिस्टल वाला यूनिफॉर्म ये लोग दे रहे हैं, 1750 क्रिस्टल, 2500 क्रिस्टल, ये देखो हमारे लिए ना कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ये किसी के लिए भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। 1750 क्रिस्टल हम कर लेंगे, 2500 क्रिस्टल हम कर लेंगे इकट्ठा, 14 दिन का टाइम रहता है अगर हम टीएसएस लेते हैं, जो कि हम लेते हैं हर महीने। यहाँ पे हमें क्रिस्टल की दिक्कत नहीं है, यहाँ पे हमें दिक्कत है टाइम की। ये जो टाइम के पीछे ये लोग लॉक कर रहे हैं कैरेक्टर को, मतलब अगर तुम अपने फेवरेट कैरेक्टर से खेलना चाहते हो तो एक साल का इंतजार करो, उसके बाद में ही आपको उसका यूनिफॉर्म मिलेगा। एग्जैक्टली, मैं भी यही बोल रहा हूं, कुछ ज्यादा नहीं हो रहा भाई साहब, मतलब एक साल कौन करेगा भाई इंतजार। हम गेम ये क्यों खेल रहे हैं, मेन चीज तो लोगों को ये समझना चाहिए, marvel future fight को ये समझना चाहिए, इस गेम में जो गेम मोड है उसकी वजह से नहीं खेल रहे हैं। marvel future fight हम खेलते हैं अपने फेवरेट कैरेक्टर को यूज करने के लिए। तो अगर तुम हमको ऑप्शन ही नहीं दोगे कि हम अपने फेवरेट कैरेक्टर से खेल पाएं, तो फिर ये गेम हम क्यों खेलेंगे। लाइक लूना के टाइम पे ही देख लो, काफी सारे लोगों ने गेम छोड़ दिया, काफी सारे लोगों ने गेम डिलीट कर दिया, उनको खेलना ही नहीं है क्योंकि तुमने लूना स्नो का यूनिफॉर्म प्रीमियम कर दिया, और प्रीमियम भी किया तो इतना ज्यादा प्रीमियम कर दिया कि भाई वो चाह के भी नहीं ले सकते। यस, इस टॉपिक पे भी मैं बात करूंगा अभी, इनके प्राइसिंग के बारे में भी बात करूंगा, लेकिन पहले यहाँ पे बात करो अवेलेबिलिटी की। सबसे बड़ी दिक्कत ये है, मान लो सेल खत्म हो गया, जनवरी में कोई बंदा ज्वाइन कर रहा है इस गेम को और उसका फेवरेट है मैग्नेटो या फिर थेनोस ही मान लो, या फिर ब्लैक बोल्ट ही मान लो, या फिर घोस्ट राइडर ही मान लो, अगर उसका फेवरेट कैरेक्टर इनमें से कोई सा भी है और वो गेम इंस्टॉल करता है ये सोच के कि मैं इस कैरेक्टर को यूज करूंगा, तो क्या वो यूज कर पाएगा इन कैरेक्टरों को?
नहीं कर पाएगा, क्योंकि इनके यूनिफॉर्म्स अवेलेबल नहीं है। देखो अभी कुछ लोग बोलेंगे कि भाई ये तो बहुत पहले से चल रहा है, तुम अब क्यों बोल रहे हो इसके बारे में, अभी तक तुमने कुछ नहीं बोला, ये वो फलाने ढिमका। तुमको ये दिखाई नहीं दे रहा है कि हमारे सारे के सारे फेवरेट कैरेक्टर प्रीमियम हो रहे हैं या फिर स्पेशल हो रहे हैं, उनको सिर्फ एक साल में एक बार ये लोग सेल पे दे रहे हैं। तो इस चीज को तुमको इंप्रूव करना पड़ेगा, तुमको सेल पे लाना पड़ेगा, साल में एक बार नहीं बल्कि साल में चार बार। अभी देखो कुछ लोग बोलेंगे कि भाई अगर इसको अवेलेबल कर दिया तो फिर ये स्पेशल कहाँ रह जाएगा। तो ठीक है, अगर तुमको स्पेशलिटी भी मेंटेन करनी है तो मैं तुमको अभी एक तरीका बताता हूँ कैसे आप इसको सेल पे ला सकते हो और इसकी स्पेशलिटी भी खत्म नहीं होगी। मतलब अगर तुम चाहते हो कि ये स्पेशल बना रहे तो स्पेशल बना ही रहेगा, जबकि वैसे भी स्पेशल ही है, क्योंकि वहां पे तुमको ज्यादा क्रिस्टल देना पड़ रहा है तो वैसे भी वो स्पेशल हो जाता है। बट अगर टाइम वाला स्पेशल तुमको चाहिए तो वो भी मैं ऑप्शन देता हूँ तुम्हें, रुक जाओ। लेकिन उससे पहले मैं ये प्रीमियम यूनिफॉर्म के बारे में बात कर लेता हूँ। और हाँ, जो लोग ये लो स्पेंडर को गाली दे रहे हैं उस टॉपिक पर भी मैं बात कर लेता हूँ, फिर मैं तुमको आइडिया बताता हूँ कैसे तुम कर सकते हो, इसको सुधार कैसे सकते हो। यस, बहुत आसान है भाई, इसको इंप्रूव कर सकते हैं मार्बल वाले, बस हमको हैशटैग चलाना पड़ेगा और आई होप कि चलेगा हैशटैग, अभी फोरम पे एक बार फिर से चलेगा। तो चलो पहले हम बात कर लेते हैं प्रीमियम यूनिफॉर्म के बारे में। देखो ये लोग ना, इनको लगता है बीस डॉलर कुछ नहीं है, शायद से ये लोग सिर्फ कनाडा के बारे में सोच रहे हैं, शायद से ये लोग सिर्फ यूके के बारे में सोच रहे हैं, अमेरिका के बारे में सोच रहे हैं, या फिर सिर्फ यूरोप के बारे में सोच रहे हैं। बट भाई गेम ऐसे नहीं चलता है। अगर तुमको ग्लोबलाइज करना है गेम को, अगर तुम चाहते हो कि दुनिया में सारे लोग तुम्हारे गेम खेलें, तुम्हारे गेम से रेवेन्यू आए, तो तुमको दुनिया वालों के बारे में सोचना पड़ेगा। और बीस डॉलर तुम्हारे लिए हो सकता है कम हो, लेकिन हमारे लिए बहुत ज़्यादा है। मैं अपना एग्जांपल बताऊं तो मेरे यूट्यूब का रेवेन्यू चालीस पैंतालीस डॉलर होता है पर महीने। अब तुम बताओ चालीस डॉलर एक महीने का मुझे मिल रहा है और मैं यूनिफॉर्म लेके बीस डॉलर का या फिर तीस डॉलर का डे वन पे मैंने यूनिफॉर्म लिया मान लो फॉर एग्जाम्पल, तो मैंने वहां पे तीस डॉलर लगा के एक यूनिफॉर्म लिया रोक का, और मुझे इस तरह का व्यूज आ रहा है रोक के वीडियो से, जिसकी वजह से मुझे एक डॉलर भी नहीं मिलने वाला है। तुम सोचो कि जो लोग इनकम नहीं कर रहे हैं, जो लोग लो स्पेंडर हैं, जो लोग हर महीने टीएसएस ही ले सकते हैं सिर्फ और सिर्फ, वो लोग कैसे दो हजार रुपए का यूनिफॉर्म लेंगे? नहीं ले सकते हैं, तुम्हारा इतना महंगा पैक नहीं ले सकते हैं वो। लेकिन अगर तुम चाहते हो मैक्सिमम लोग तुम्हारा यूनिफॉर्म खरीदें तो तुम एक काम कर सकते हो जिसकी वजह से बहुत ज्यादा रेवेन्यू बढ़ जाएगा तुम्हारा। तुम्हें इन सारे प्रीमियम यूनिफॉर्म का प्राइस घटाना पड़ेगा, स्पेशली पैसे वाले यूनिफॉर्म का जो टोकन से मिल रहा है उसका। तुम सिर्फ इतना करो कि दस टोकन कम कर दो, सिर्फ बीस टोकन लगा दो प्राइस। मैं गारंटी लेता हूं भाई तुम्हारा सेल डबल हो जाएगा। भाई मैं खुद दूसरे अकाउंट में ले लेता रोक का यूनिफॉर्म, अगर इसका प्राइस बीस डॉलर होता या फिर बीस टोकन होता, भाई एक हजार, हजार पांच सौ रुपए दे सकते हैं, लेकिन दो हजार, तीन हजार एक यूनिफॉर्म के लिए देना भाई हमारे यहाँ पे ऐसा नहीं होता है, हमारे यहाँ पे ये सब नहीं चलता है, ठीक है। इतना ज्यादा इन्वेस्ट नहीं कर सकते हम लोग। और वैसे भी यार कितने ही लोगों ने लिया होगा तीस डॉलर का ये यूनिफॉर्म, बहुत कम लोगों ने, कुछ मुट्ठी भर लोगों ने बाई किया होगा ये यूनिफॉर्म। तो मान लो कि यहाँ पे तुम्हारा दो सौ लोगों ने बाई किया है दो हजार वाला यूनिफॉर्म, ठीक है। अभी तुमको रेवेन्यू कितना मिला, चार लाख का रेवेन्यू मिला, ठीक। अब इसी जगह पे अगर एक हजार लोगों ने लिया होता यूनिफॉर्म, वो भी एक हजार रुपए का, तो तुम्हारा कितना रेवेन्यू बनता, दस लाख का रेवेन्यू बनता। अब सोचो कहाँ पे चार लाख का रेवेन्यू और यहाँ दस लाख का रेवेन्यू हो रहा है, तो तुम्हारा रेवेन्यू तो ऐसे ही बढ़ जाएगा अगर तुम इसका प्राइस कम कर देते हो। और अगर इतने में भी तुम्हारा पेट नहीं भर रहा है तो मैं तुमको और आइडिया देता हूँ रेवेन्यू बढ़ाने का। तुमको क्या करना है, सिंपली ये जो पैक है, यहाँ पे जो ये पैक दिख रहा है ना, इसमें तुम एक काम करो, सारे के सारे टोकन ऐड कर दो। लाइक जितने भी चार स्पेशल यूनिफॉर्म है, लाइक सीजनल वाले, जैसे विंटर वाला हो गया, समर वाला हो गया, या फिर ये क्या नाम है हैलोवीन का हो गया, या फिर अप्रैल फूल वाला हो गया, ठीक है, चार टाइप का ही मान लो, यहाँ पे चार टाइप का टोकन तुम यहाँ पे ऐड कर दो। और कोई बंदा अगर ये वाला पैक लेता है, एक हज़ार वाला पैक लेता है, तो उसको ऑप्शन आएगा ऊपर कि तुम इनमें से कोई भी टोकन ले सकते हो, तुमको दस टोकन मिलेगा, जो सा भी तुमको चूज करना है तुम ले लो और उससे तुम यूनिफॉर्म बाय कर लो जो तुमको चाहिए। कहने का मतलब समझ रहे हो? कहने का मतलब यह है कि तुम ऑल यूनिफॉर्म, जितने भी सीजनल यूनिफॉर्म है, एवरी सीजनल अपडेट पे अवेलेबल कराओ। जैसे कि अभी देखो मान के चलो अप्रैल आने वाला है, ठीक है, अप्रैल में आएगा थेनोस का यूनिफॉर्म। अब थेनोस के यूनिफॉर्म के साथ में तुम मैग्नीटो का यूनिफॉर्म भी सेल पे रखो और रोग का यूनिफॉर्म भी सेल पे रखो, बाकी घोस्ट राइडर, ब्लैक बोल्ट जितने भी स्पेशल यूनिफॉर्म है सारे के सारे यूनिफॉर्म सेल पे रखो। इससे तुम्हारा एक तो रेवेन्यू बढ़ेगा, तुम्हारे नजरिए से अगर देखा जाए तो तुम्हारा रेवेन्यू बढ़ेगा जिसके पीछे तुम पागल हुए जा रहे हो। और दूसरा जो सबसे बड़ा फायदा प्लेयर बेस में होगा ना, वो ये होगा कि लोगों को एक साल का वेट नहीं करना रहेगा। हम एक साल इंतजार नहीं कर सकते एक कैरेक्टर के लिए, एक कैरेक्टर को यूज करने के लिए हम एक साल तक तुम्हारा गेम ऐसे ही नहीं खेल सकते। अगर ये चीज तुम कर देते हो, एवरी सीजनल अपडेट में एवरी सीजनल यूनिफॉर्म को सेल पे ले आते हो, तो फिर इससे तुम्हारा रेवेन्यू भी बढ़ेगा और इससे प्लेयर्स छोड़ के जाएंगे भी नहीं, उनको अवेलेबिलिटी भी मिल जाएगी, उनको कम से कम उम्मीद मिल जाएगा कि अगले चार महीने में ये यूनिफॉर्म हमें सेल पे मिल जाएगा। लाइक अभी मान के चलो कोई जनवरी में आ रहा है इस गेम को खेलने और ये अपडेट खत्म हो गया, ये सेल खत्म हो गया मैग्नीटो का, और उसको मैग्नीटो का यूनिफॉर्म लेना है, तो या तो वो एक साल का वेट करे या फिर गेम छोड़ के चला जाए, तो फिर वो तो गेम छोड़ के ही जाएगा ना। लेकिन अगर ये सामने आ गया उसके कि भाई अगले चार महीने में फिर से मैं मैग्नीटो का यूनिफॉर्म ले पाऊंगा, अप्रैल में फिर से स्पेशल यूनिफॉर्म आएगा और वहां पे सेल पे आएगा, तो फिर वो चार महीने तो इंतजार कर ही लेगा। और अगर तुम लो स्पेंडर का कदर नहीं करोगे और लो स्पेंडर अगर छोड़ के जाने लगे तो भाई बहुत ज्यादा नुकसान में जाने वाले हो तुम। भाई तुम कतई चूतिए लोग हो या फिर तुम्हारे समझ में नहीं आता है कैसे बिजनेस करना है, क्या करना है। भाई अगर पाँच हजार रुपया कोई बंदा दे रहा है, मान लो कि दस हजार लोग हैं जो तुमको एवरी ईयर गेम पे पाँच हजार दे रहे हैं, और वही अगर दस हजार लोग चले गए छोड़ के और गेम को डिलीट कर दिया, तो तुम्हारा कितना ज्यादा नुकसान हो जाएगा भाई। फिफ्टी मिलियन का नुकसान होगा तुम्हारा एवरी ईयर। काम वाम तुमको करना नहीं है और पैसे से तुम्हारा पेट नहीं भर रहा। अबे मेहनत करो, काम करो, तुमको पैसा भी मिलेगा यार। पिछले तीन चार महीने का अपडेट देख लो भाई, क्या कर रहे हैं ये लोग, कुछ काम कर रहे हैं, कुछ मेहनत कर रहे हैं? तुमको लगता है डॉक्टर स्ट्रेंज का यूनिफॉर्म कैसा बनाया है इन्होंने? भाई किसी काम का नॉर्मल यूनिफॉर्म तो भाई किसी काम के बनाते ही नहीं है ये लोग। तुम डॉक्टर स्ट्रेंज ले लो, लोकी ले लो, भाई इतना कॉम्प्लिकेटेड है लोकी, भाई उसको खेल के मजा आने से ज्यादा उसको खेल के टेंशन हो जाएगा कि भाई इसको कैसे खेलने, कैसे स्कोर करना है। हेला बताओ, हेला का अपडेट देख लो, अभी अभी के अभी आया अपडेट। हेला को इन्होंने इतना गंदा बना दिया कि भाई हमको बोलना पड़ रहा है डोंट बाय हेला यूनिफॉर्म।
अब ये क्या करेंगे भाई, टीयर फोर कैरेक्टर का यूनिफॉर्म स्किप करने के लिए बोलना पड़ रहा है, इतना बुरा बना रहे ये लोग। काम धंधा करना नहीं है और पैसा इनको कम पड़ रहा है। प्लीज इंप्रूव करो और लो स्पेंडर के बारे में सोचो, हमारे बारे में भी सोचो, हम भी तुमको बहुत सारा पैसा दे रहे हैं। ऐसा मुट्ठी भर वेल से नहीं चल रहा तुम्हारा गेम। अगर तुम सोच रहे हो कि मुट्ठी भर वेल की वजह से हमारा गेम चल रहा है तो भाई तुम गलत फहमी में हो, तुम बहुत बड़ी गलत फहमी में हो। निकलो वहां से जल्दी से जल्दी, नहीं तो तुम्हारा गेम खत्म हो जाएगा। ये देखो, ये ये लूसीफर की आईडी है, देख रहे हो? तुमको कहां से लग रहा है ये वेल? कहीं से लग रहा है सिर्फ यूनिफॉर्म ले लिया एक लूना स्नो का, एक यूनिफॉर्म लेके वेल बन गया। भाई ये कतई चूतिया इंसान है भाई, तुमको आईडी देख के ही पता चल जाएगा इसकी। इस बंदे को बस हर पोस्ट में ना उंगली करनी रहती है, लोगों को बुरा बोलना है, और ये अपने आप को सोचता है मैं बहुत ज्यादा जानता हूँ, मैं बहुत होशियार हूँ। इसके लिए तो अगर marvel future fight वाले पचास डॉलर का भी दे देना तो भी ये बोलेगा सही है। ये भले ही नहीं लेगा यूनिफॉर्म, लेकिन बोलेगा सही है, नेट मार्वल वाले सही कर रहे हैं भाई। ऐसे ही मतलब कुछ लोग होते हैं ना, तुमने देखा होगा वीडियो वगैरह, तो बोलते रहते हैं ना एक हजार का पेट्रोल हो जाएगा तब भी हम वोट मोदी जी को देंगे। मैं देखो यहाँ पे पॉलिटिक्स नहीं कर रहा हूँ, मैं सिर्फ एग्जाम्पल बता रहा हूँ कि कैसे कैसे लोग होते हैं, ये उसी कैटेगरी में आते हैं भाई साहब। तो इनके बारे में तो ज़्यादा सोचने की जरूरत नहीं है और तुम ज़्यादा भाव भी मत देना। और हाँ गाइज, ये वीडियो मैं फोरम पे पोस्ट करने वाला हूँ हैशटैग सेव लो स्पेंडर के टैग के साथ में। अगर तुमको लगता है कि जो मैंने यहाँ पे बोला है वो सिस्टम आना चाहिए गेम में, तो एक बार फिर से हैशटैग चलाओ गाइस फोरम पे जाके हैशटैग सेव लो स्पेंडर का कमेंट करो, एकदम फाड़ दो भाई, तबाही मचा दो। बाकी गाइस फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अब अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कर देना, चैनल पे नए हो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।